Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे स्वीडिश लीग के मैच के बारे में, जो गाइस खेला जाए यहाँ से Djurgardens और Orebro के बीच में होने वाले इस मैच के बारे में। तो गाइज इस वीडियो में इन दोनों टीमों को रिसेंट फॉर्म और इन दोनों टीमों के प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे, कौन से प्लेयर ने कितना गोल किए हैं और कितना असिस्ट किए हैं। और गाइज बात करेंगे जब ये दोनों टीमें आपस में खेलती हैं तो क्या रहता है इन दोनों टीमों का हेड टू रिकॉर्ड, और गाइज वो कौन से प्लेयर हैं जो कंसिस्टेंट गोल करते हैं इन दोनों टीमों की तरफ से। और कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे जिनका ड्रीम इलेवन पर काफ़ी लो सिलेक्शन रहेगा और उन्हें आप अपनी स्मॉल लीग टीम में कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हो। वीडियो कंप्लीट देखने के बाद और प्लेयर का कंप्लीट रिकॉर्ड देखने के बाद। तो गाइस सबसे पहले नजर डालते हैं इन दोनों टीमों की पॉइंट्स टेबल पर क्या है पोजीशन। तो गाइस फिलहाल हम आ चुके हैं स्वीडिश लीग की जो पॉइंट्स टेबल वहां पर। तो सबसे पहले नजर डालते हैं Djurgardens इस लीग में सेकंड पोजीशन पर है। वहीं पर बात करें Orebro इस लीग में सिक्सटीन पोजीशन पर है। तो गाइस दोनों टीमों की जो पोजीशन है उसमें ही काफ़ी अंतर देखने को मिलता है। अब गाइस बात करें जो Djurgardens है इसने इस लीग में आठ मैच खेले, जिनमें से पाँच मैच तो इस टीम ने विन भी किए और दो मैच इस टीम ने ड्रॉ भी खेले और एक मैच इस टीम ने लॉस भी किया है और तेरह गोल स्कोर किए हैं और छः गोल इस टीम ने डिफेंसिव वाइज कंसीड किए हैं। तो गाइस आठ मैच में तेरह गोल स्कोर करना आप मान सकते हो जो इसका अटैक है प्रत्येक मैच में 1.6 गोल पर मैच स्कोर करने का एवरेज रखता है। वहीं पर बात करें इसने आठ मैच में छः गोल डिफेंसिव वाइज कंसीड किए हैं तो इसका जो डिफेंस है प्रत्येक मैच में 0.7 गोल पर मैच स्कोर कंसीड करने का एवरेज रखता है। अटैकिंग वाइज ये टीम प्रत्येक मैच में कम से कम वन गोल पर मैच स्कोर करती है और कभी कभी तो ये हल्की टीम के सामने दो गोल पर मैच स्कोर भी कर देती है। लेकिन डिफेंसिव वाइज ये टीम जल्दी से गोल कंसीड नहीं करती, बेहतर टीम के सामने ही दो मैच में एक ही गोल कंसीड करने का इसका एवरेज निकल कर आता है। अटैकिंग वाइज काफी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला है यहाँ से Djurgardens की टीम की तरफ से, लेकिन डिफेंसिव वाइज उससे भी बेहतरीन ये टीम जल्दी से गोल कंसीड नहीं करती। अब गाइस बात करें Orebro जिसने इस लीग में आठ मैच खेले जिनमें से दो मैच तो इस टीम ने विन भी किए हैं, एक मैच इस टीम ने ड्रॉ भी खेला और पांच मैच इस टीम ने लॉस भी किए हैं और पांच ही गोल स्कोर किए हैं और सोलह गोल इस टीम ने डिफेंसिव वाइज कंसीड किए हैं। तो गाइज आठ मैच में पांच गोल स्कोर करना आप मान सकते हो जो इसका अटैक है प्रत्येक मैच में 0.6 गोल पर मैच स्कोर करने का एवरेज रखता है। वहीं पर बात करें इसने आठ मैच में सोलह गोल डिफेंसिव वाइज कंसीड किए हैं तो इसका जो डिफेंस है प्रत्येक मैच में टू गोल पर मैच स्कोर कंसीड करने का एवरेज रखता है। अटैकिंग वाइज ये टीम प्रत्येक दो मैच में एक गोल स्कोर कर पाती है, लेकिन डिफेंसिव वाइज ये टीम प्रत्येक मैच में कहीं ना कहीं दो गोल पर मैच स्कोर कंसीड करने का एवरेज रखती है। अटैकिंग वाइज कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन डिफेंसिव वाइज ये टीम भी कहीं ना कहीं प्रत्येक मैच में दो गोल कंसीड कर देती है। तो गाइज अब बात आती है कि किस टीम को हम अपनी ड्रीम इलेवन टीम में फेवरेट टीम मान के चले इन दोनों टीमों में। तो गाइज मैं फिलहाल के यहाँ से Djurgardens को ही फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। लेकिन गाइज बात करेंगे जब ये दोनों टीम आपस में हेड टू हेड मैचेस खेलती हैं तो क्या परफॉर्मेंस रहता है इन दोनों टीमों का हेड टू हेड में, और वहां से क्लियर हो जाएगा कि कौन सी टीम इस मैच में फेवरेट टीम होने वाली हमारी स्मॉल लीग टीम के लिए ड्रीम इलेवन पर। तो गाइज इन दोनों टीमों के बीच में पिछले पांच हेड टू हेड मैचेस हुए जिनमें से Djurgardens ने चार मैच तो किए हैं विन और एक मैच इस टीम के सामने लॉस भी किया है, लेकिन टू एट गोल पर मैच स्कोर किया है और 1.4 गोल पर मतलब 0.4 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया है। अटैकिंग वाइज Djurgardens इस टीम के सामने कम से कम प्रत्येक मैच में दो गोल पर मैच स्कोर करती है और कभी कभी तो तीन गोल पर मैच स्कोर भी करती है, लेकिन डिफेंसिव वाइज ये टीम जल्दी से गोल कंसीड नहीं करती इस टीम के सामने। अब बात करें जो पिछला मैच इन दोनों टीमों के बीच में हुआ तो यहाँ से Djurgardens इस मैच को फोर जीरो से विन कर गई थी, मतलब अटैकिंग वाइज काफी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला, लेकिन डिफेंसिव वाइज एक भी गोल कंसीड नहीं किया। लेकिन उससे पिछले मुकाबला अगेन यहाँ से थ्री जीरो से Djurgardens इस मैच को विन कर गई विद क्लीन चिट के साथ। उससे पिछले मुकाबला इन दोनों टीमों के बीच में एक मैच और हुआ, यहाँ से टू वन से ओरेब्रो इस मैच को विन कर गई थी, लेकिन एक गोल फिर भी यहाँ से Djurgardens टीम तरफ से देखने को मिला। अटैकिंग वाइज परफॉर्मेंस किया लेकिन डिफेंसिव वाइज दो गोल कंसीड किए। लेकिन उससे पिछले मुकाबले इन दोनों टीमों के बीच में दो मैच और भी हुए और दोनों मैच का रिजल्ट यही चीज़ देखने को मिला कि थ्री जीरो थ्री जीरो से मैच को विन किया। अब आप यहीं से देख सकते हो जितने भी यहाँ से Djurgardens ने मैच को विन किए एक भी गोल डिफेंसिव वाइज कंसीड नहीं किया, बल्कि अटैकिंग वाइज प्रत्येक मैच में कम से कम चार मतलब तीन गोल पर मैच स्कोर करने का एवरेज से इस टीम ने गोल स्कोर किए हैं। तो गाइज यहाँ से यही चीज़ देखने को मिलती है जो Djurgardens है ये इस टीम के सामने जब भी खेलती है तो कम से कम अटैकिंग वाइज काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करता है और डिफेंसिव वाइज तो जल्दी से गोल कंसीड भी नहीं करते। यही एक रीज़न है कि इस टीम को एक मैं फेवरेट टीम मान के चलता हूँ इस मैच में, समोल मतलब हमारी जो समर लीग टीम है इस मैच में उसके लिए। लेकिन उससे पहले बात करेंगे इन दोनों टीमों की जो रिसेंट फॉर्म उसका अकॉर्डिंग क्या परफॉर्मेंस चल रहा है फिलहाल के टाइम पर। तो गाइज रिसेंटली Djurgardens ने छह मैच खेले हैं, जिनमें से एक मैच तो इस टीम ने विन भी किया, बल्कि तीन मैच ड्रॉ खेले हैं, दो मैच इस टीम ने लॉस भी किए हैं। 1.3 गोल पर मैच स्कोर किया, 1.5 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। अटैकिंग वाइज प्रत्येक मैच में गोल कर रही है, लेकिन डिफेंसिव वाइज कहीं ना कहीं फिलहाल के टाइम पर ये टीम गोल प्रत्येक मैच में गोल कंसीड करने का एवरेज निकल कर आता है। अब बात करें जो पिछला मैच Djurgardens टू टू से मैच को ड्रॉ खेल कर आई, मतलब अटैकिंग वाइज दो गोल भी किए, डिफेंस से दो गोल कंसीड भी किए। लेकिन उससे पिछले मुकाबले इस टीम ने थ्री टू से मैच को लॉस किया। अटैकिंग वाइज काफी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला, लेकिन डिफेंस से तीन गोल कंसीड कर दिए। लेकिन उससे पिछले मुकाबले इस टीम ने मैच को जीरो जीरो में तब्दील किया, तो यहाँ से पता चलता है कि ये टीम काफी अच्छा परफॉर्मेंस करके दे सकती है defensive wise plus attacking wise. उससे पिछले मुकाबले इस टीम ने अगेन टू टू से मैच को ड्रॉ खेला, मतलब प्रत्येक मैच में इसने कम से कम दो गोल पर मैच स्कोर किया और डिफेंसिव वाइज भी फिलहाल के टाइम पर कम से कम दो गोल पर मैच स्कोर कंसीड भी किया है। और उससे पिछले मुकाबला इस टीम ने टू जीरो से मैच को विन किया है और उससे पिछले मुकाबले इस टीम ने टू जीरो से लॉस भी किया है। तो अटैकिंग वाइज इस टीम का एवरेज रहा प्रत्येक मैच में दो गोल पर मैच स्कोर करने का, लेकिन डिफेंसिव वाइज फिलहाल के टाइम पर कहीं ना कहीं प्रत्येक मैच में गोल कंसीड कर रही है Djurgardens team. अब बात करते हैं जो ओरेब्रो की जो रिसेंट फॉर्म उसके बारे में, तो गाइज क्या परफॉर्मेंस है तो एक बार नजर डालते हैं। ओरेब्रो की जो रिसेंट फॉर्म है छह मैच खेले हैं इसने रिसेंटली, दो मैच तो इस टीम ने विन किए हैं, बल्कि चार मैच इस टीम ने लॉस भी किए हैं। Zero point eight goal पर मैच स्कोर किया, one point five goal पर मैच स्कोर कंसीड किया। अटैकिंग वाइज प्रत्येक मैच में गोल नहीं कर पाते, लेकिन कभी कभी ये टीम गोल प्रत्येक मैच में कर देती है। लेकिन डिफेंसिव वाइज ये टीम फिलहाल के टाइम पर आप मान सकते हो कि कुछ दो गोल पर मैच स्कोर था पॉइंट टेबल का अकॉर्डिंग, लेकिन फिलहाल के टाइम पर वन पॉइंट फाइव मतलब डिफेंसिव वाइज अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला है। प्रत्येक मैच में कम से कम वन गोल पर मैच स्कोर कंसीड करती है। अब बात करें जो पिछला मैच ओरेब्रो वन जीरो से मैच को लॉस कर रही। उससे पिछले मुकाबले इस टीम ने अगेन वन जीरो से लॉस किया, फिर उससे पिछले मुकाबले इसने टू वन से विन किया, मतलब लॉस किया। उससे पिछले मुकाबले इस टीम ने थ्री जीरो से लॉस किया। तो गाइज इसने चार मैच रिसेंटली लॉस किए, सिर्फ एक ही मैच में इस टीम ने एक गोल स्कोर किया, बल्कि चार के चार मैच में इस टीम ने एक भी गोल स्कोर नहीं किया। उससे पिछले मुकाबले इस टीम ने थ्री टू से मैच को विन भी किया और उससे पिछले मुकाबले इस टीम ने अगेन वन जीरो भी से विन किया। तो गाइज दो ही मैच इस टीम ने विन किया। अटैकिंग वाइज उसमें अच्छा परफॉर्मेंस रहा, लेकिन डिफेंसिव वाइज तो एक मैच इस टीम ने विद क्लीन चिट के साथ विन भी किया है। तो गाइज अटैकिंग वाइज इसका परफॉर्मेंस कुछ खास देखने को नहीं मिला, लेकिन प्रत्येक मैच में ये टीम गोल कंसीड जरूर करती है, ये चीज़ देखने को मिली है रिसेंट फॉर्म का अकॉर्डिंग ओरेब्रो की टीम की तरफ से। अब बात करते हैं इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या हो सकता है हमारी स्मॉल लीग टीम बनाने के लिए ड्रीम इलेवन पर। तो गाइस सबसे पहले हमने इन दोनों टीमों की पॉइंट्स टेबल देखी, फिर इन दोनों टीमों का हमने हेड टू हेड मैचेस देखे, फिर इन दोनों टीमों को रिसेंट फॉर्म देखी, तो क्या चीज़ देखने को मिलती है। तो गाइस पॉइंट्स टेबल का अकॉर्डिंग तो यही चीज़ देखने को मिलती है, Djurgardens प्रत्येक मैच में कम से कम दो गोल पर मैच स्कोर करती है और डिफेंसिव वाइज तो जल्दी से गोल कंसीड नहीं करती। और ओरेब्रो जो प्रत्येक मैच में गोल नहीं कर पाती पॉइंट्स टेबल के अकॉर्डिंग, लेकिन डिफेंसिव वाइज प्रत्येक मैच में दो गोल कंसीड कर देती है। और हेड टू हेड में तो यही चीज़ देखने को मिली, Djurgardens प्रत्येक मैच में कम से कम तीन गोल पर मैच स्कोर करती है और एक ही मैच में इस टीम ने गोल कंसीड किया, बल्कि उससे पिछले जो भी मैच खेले इस टीम ने गोल कंसीड नहीं किया। और रिसेंट फॉर्म के अकॉर्डिंग यही चीज़ देखने को मिलती है दोनों टीमों की तरफ से अटैकिंग वाइज, मतलब Djurgardens टीम तरफ से अटैकिंग वाइज गोल होते हैं, लेकिन डिफेंसिव वाइज भी प्रत्येक मैच में गोल कंसीड कर रही है। और ओरेब्रो की जो रिसेंट फॉर्म में प्रत्येक मैच में गोल नहीं कर पाते, लेकिन कभी कभी ये टीम गोल करती है और प्रत्येक मैच में गोल जरूर कंसीड कर देती है। यह चीज़ देखने को मिली है यहाँ से इन दोनों टीमों की point table head to head और रिसेंट फॉर्म का अकॉर्डिंग। अब बात करते हैं इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन आखिर क्या निकल कर आएगा। तो गाइज ये मैच Djurgardens का होम ग्राउंड में है। जब भी Djurgardens अपना होम ग्राउंड में खेलती है काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा अटैकिंग वाइज और डिफेंस से तो गोल कंसीड करती नहीं है। फिलहाल के टाइम पर इसने चार हेड टू मतलब चार मैच अपना होम ग्राउंड में खेले और एक ही गोल कंसीड किया। तो आप यहीं से अंदाजा लगा सकते हो कि इसका जो डिफेंस अपना होम ग्राउंड में कितना बेहतरीन परफॉर्मेंस करता है। तो गाइज मुझे लगता है कि इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन कहीं ना कहीं आपको थ्री गोल Djurgardens और जीरो गोल आप यहाँ से ओरेब्रो टीम तरफ से भी देखने को मिल सकता है। और गाइज इस प्रेडिक्शन के अनुसार ही हम अपनी स्मॉल लीग टीम बनाएंगे इस मैच में ड्रीम इलेवन पर। उससे पहले बात करेंगे इन दोनों टीमों के प्लेयर्स के बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए। तो सबसे पहले नजर डालेंगे Djurgardens के प्लेयर्स के बारे में, फिर गाइज बात करेंगे ओरेब्रो के जो प्लेयर्स हैं उनके बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किया। तो सबसे पहले नजर डालते हैं Djurgardens के प्लेयर्स के बारे में। उससे पहले अगर आप बिल्कुल नए हो और आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और इस वीडियो को सबसे ऊपर वाले कमेंट से आप Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना और लिंक के माध्यम से Telegram Channel को ज्वाइन करना। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करोगे तो बहुत सारे हमारे चैनल हमारे चैनल के नाम से फेक चैनल भी बन चुके हैं, उन सबसे मत ज्वाइन होना। इसलिए आपको सबसे बेस्ट तरीका वीडियो को लिंक और सबसे ऊपर वाला कमेंट, इन दोनों में से किसी एक से आप Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लेना। अब बात करते हैं सीधे मुद्दे की प्लेयर वाइज की कौन से प्लेयर ने कितना गोल कितना असिस्ट किया। तो एक बार नजर डालते हैं Djurgardens के प्लेयर्स के बारे। तो गाइस Djurgardens team की तरफ से फिलहाल के टाइम पर जो हाईएस्ट गोल टेकर नेकलेस जिसने तीन गोल किए हैं फिलहाल के टाइम पर, ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, इसको आप अपनी टीम में पिक करके चलना ही चलना। वहीं पर बात करते हैं अशलाक फोन विट्री जिसने तीन गोल किए हैं, लेकिन इस टीम की तरफ से फिलहाल के टाइम पे इसने एक गोल तो पेनल्टी में किया, तो यहाँ से ये पता चलता है कि ये इस टीम की तरफ से फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर भी हो और आपको नहीं ये डिफेंडर में देखने को मिलेगा और इसको ना आप कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हो लो स्कोरिंग मैच में जो मतलब जुर्गार्डन की टीम की तरफ से। और वहीं पर बात करते हैं आपके लिए एडवर्ड देखने को मिलेगा जो कि सब पिक कर रहे हैं तो हम भी पिक करके चलेंगे चलेंगे। और यहाँ से फिन डेल जिसने दो गोल किए और बाकी के जो भी प्लेयर्स हैं आपके सामने सारे प्लेयर्स का रिकॉर्ड आप स्क्रीनशॉट ले लेना। यहाँ से होलबर्ग इसको तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इसको भी हम पिक करके चलने वाले हैं अपनी ड्रीम इलेवन टीम में। तो यहाँ से जिस जिस प्लेयर को हमने टिक किया उनको तो पिक करके चलेंगे चलेंगे। अब बात करते हैं असिस्ट के मामले में इस टीम तरफ से कौन से प्लेयर निकल कर आते हैं, तो एक बार नजर डालते हैं। तो गाइज असिस्ट के मामले में यहाँ से मैग्नस एरिक्सन जिसने पांच असिस्ट निकाले और पिछले सीजन भी ये इस टीम की तरफ से सेकंड हाईएस्ट असिस्ट करता है और सेकंड हाईएस्ट गोल टेकर करता है, तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है कैप्टन प्लस वाइस कैप्टन का, इसके लिए हम इसको ना पिक करके चलेंगे चलेंगे। वहीं पर बात करते हैं नेकलस गोल प्लस असिस्ट दोनों में कंट्रीब्यूट है, तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। और वहीं पर बात अशलाक, इसका भी गोल प्लस असिस्ट दोनों में कंट्रीब्यूट है, इसलिए मैंने आपसे बोला कि इसे लो स्कोरिंग मैच में आप इसको कैप्टन भी दे सकते हो। और बाकी के आपके सामने रिकॉर्ड आप स्क्रीनशॉट ले लेना। अब बात करते हैं सेकंड टीम जो यहाँ से और ओरेब्रो जो टीम है उसके जो प्लेयर्स हैं उनके बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए, तो एक बार नजर डालते हैं ओरेब्रो के प्लेयर्स के बारे में। तो गाइस फिलहाल टाइम पर पांच गोल देखने को मिले थे ओरेब्रो की टीम तरफ से, जिनमें से यहाँ से डेनिज है जिसने तीन गोल किए और यहाँ से जोहान जिसने जोहन जिसने एक गोल किया और यहाँ से एगोन जिसने एक गोल किया। मतलब यहाँ से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है डेनिज एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इसको तो आप पिक करके चलना क्योंकि ये काफ़ी यंग है और अच्छा परफॉर्मेंस करके दे सकता है, आपके लिए बिना गोल के पॉइंट भी दे जाएगा कम से कम दस पंद्रह, तो इसलिए इसको एक इंपॉर्टेंट प्लेयर मान के चलते हैं, इसको हम पिक करने वाले हैं। और बाकी दो प्लेयर्स और हैं उनके बारे में आप ड्रीम इलेवन की जब टीम बनाते वक्त हम बात करेंगे, वैसे भी लाइनअप आने के बाद ही इन प्लेयर्स के बारे में कंफर्म हो जाएगा पिक करना या नहीं करना। अब बात करते हैं असिस्ट असिस्ट के मामले में इस टीम तरफ से कौन से प्लेयर निकल कर आते हैं, तो एक बार नजर डालेंगे। तो गाइस असिस्ट के मामले में यहाँ से डेविड सगेर जिसने तीन असिस्ट किए हैं। अब यहाँ पर आपको दो पिक करने हैं, चाहे तो आप इसकी टीम के जो फर्स्ट हाईएस्ट गोल टेकर उसको पिक कर लो, चाहे यहाँ से डेविड सगेर जो इस टीम तरफ से फर्स्ट हाईएस्ट असिस्ट टेकर है, ये पिछले सीजन का जो कि सेकंड हाईएस्ट असिस्ट टेकर और सेकंड हाईएस्ट गोल टेकर दोनों थे। तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है ये इसलिए क्योंकि इसका जो पिछला बैकग्राउंड है वो काफ़ी अच्छा है, मतलब बेहतरीन रिकॉर्ड रखता है। और यहाँ से अली हुसैन और आपके लिए यहाँ से रोमन गल, इन दोनों में से आपको एक, एक को पिक करना, मैं फिलहाल यहाँ से गल को पिक करके चला हूँ। तो यहाँ से डेविड सगेर एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, फिर से मैं बोल रहा हूँ आप इसे ना ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, जब आपको लगे कि मतलब डेनिज होमेट गोल करता नज़र नहीं आएगा तो उस कंडीशन में यहाँ से डेविड सगेर एक इंपॉर्टेंट रहेगा। तो इन दोनों में से किसी एक को पिक करना, क्योंकि सेंटर फॉरवर्ड में हम सिर्फ तीन प्लेयर्स को पिक कर सकते हैं और दो प्लेयर्स हमने यहाँ से Djurgardens के प्लेयर्स को पिक करना और एक इन दोनों में से किसी एक को पिक करना। लेकिन फिलहाल के लिए मैं यहाँ से डेनिज के साथ गया हूँ। तो अब बात करते हैं इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन हमने थ्री जीरो रखा और थ्री जीरो को प्रेडिक्शन के अनुसार जो इस मैच हमारी समोलिक टीम है ड्रीम इलेवन पर, तो एक बार नजर डालते हैं। तो गाइज आप अपना टेलीग्राम पर सर्च भी कर सकते हो at the rate cricket pod. जैसे आप at the rate cricket pod search करोगे तो हमारे चैनल पर आपको चौरासी सौ प्लस का सब्सक्राइबर देखने को मिलेंगे। जब तक शायद आप आए पिचासी सौ भी हो सकते हैं, लेकिन याद रहे फेक चैनल और भी है हमारे चैनल पर जिनमें आपको पिचासी सौ प्लस, नवासी सौ प्लस, इन सबसे बचने का सबसे बेस्ट तरीका यही है कि वीडियो के लिंक और सबसे ऊपर वाले कमेंट से आप Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना। और हमारे जो चैनल के प्रत्येक पोस्ट है ना उसमें कम से कम आपको टू थाउजेंड प्लस के व्यूज़ देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आपको फाइनल टीम विद जो इस मैच की फाइनल लाइनअप रहेगी विद प्लेयर पोजीशन वाइज, कौन सा प्लेयर कौन सी पोजीशन खेलेगा उसका अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर लाइनअप भी डाल दी जाएगी। जुड़ना ना भूलें। यहाँ पर आपको फाइनल टीम जो भी, जैसे कि यहाँ पर आपको फाइनल लाइनअप है, ये मतलब एशियन चैंपियनशिप लीग की जो फाइनल लाइन थी आपको इस तरह मिल जाएगी। अब बात करते हैं सीधे मुद्दे की, इस मैच में क्या रहेगी जो हमारी समोल लीग टीम है इस मैच में थ्री जीरो के प्रेडिक्शन का अनुसार, तो एक बार नजर डालते हैं। तो गाइस फिलहाल के लिए ये टीम है। अब आप सोच रहे हो कि भाई कैप्टन कहाँ से लाए हो, क्योंकि ये पिछले सीजन के इस टीम तरफ से फर्स्ट हाईएस्ट गोल टेकर था होमवर्क। ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर, मैंने इसको फिलहाल के लिए कैप्टन बना के चले हैं और यहाँ से मार्गस एरिक्सन को हम वाइस कैप्टन बना के चले हैं, क्योंकि ये प्लेयर्स का जो रिकॉर्ड है वो काफ़ी भयानक रखते हैं। और मैंने पहले बोला कि ये टीम सिर्फ आपको रिकॉर्ड के बेस के अनुसार टीम है, लेकिन जो फाइनल लाइनअप के अकॉर्डिंग जो टीम रहेगी वो आपको सिर्फ Telegram Channel पर मिलेगी। विद इस मैच में आपके लिए बीस टीम देने की पूरी कोशिश करूँगा अपनी तरफ से। तो होप्स आप इस मैच में अच्छा विन करें और बस टीम कॉपी ना हो, क्योंकि कॉपी बहुत होती है यार। अगर कॉपी हो गई और मैच में अच्छा रिजल्ट आए हमारी समूह लीग मतलब ग्रैंड लीग टीम में तो दिक्कत हो जाएगी, मतलब दिक्कत क्या, रैंक क्लैश हो जाएगी। तो यहाँ से फिलहाल के लिए डेनिस को पिक करके चले हम, यहाँ से चिलू फाइव को पिक करके चले हैं। अब जो भी टीम में चेंजिंग हुई वो लाइनअप आने के बाद। Thank you very much video complete देखने को। एक बात याद रहे, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको जरूर कर लें। जो नेक्स्ट भी जो भी फुटबॉल मैच के आएंगे, मतलब जो नेक्स्ट आने वाले जो भी फुटबॉल मैच है वो आपको इस यूट्यूब चैनल पर मिलते रहेंगे। तो thank you very much video complete देखने के लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक भी करना, वरना डिसलाइक का ऑप्शन भी आपने यूट्यूब ने दे रखा है। खुद का ख्याल रखना है, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना है।